Hello friends, welcome to my channel A one tasty foods. और आज मैं बनाने जा रही हूँ कटलेट की एक नई रेसिपी जो बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगी और बनाना बहुत ही इजी है और जब भी आपको मन करे आप इस तरह से कटलेट बना के खा सकते हैं। तो आइए चलते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो इस कटलेट को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ ले लिया है मैंने कॉर्न। तो कॉर्न को उबाल के मिक्सी में इस तरह से दरदरा सा पीस लिया है। साथ ही थोड़े से बीटरूट है, थोड़े से कैप्सिकम है, ग्रेट किया हुआ गाजर है, हरी मिर्च है और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है। तो सब्जी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ जो आपको पसंद है डाल सकते हैं। और ये है उबले हुए पाँच मीडियम साइज़ के आलू। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस ऑन कर दिया, कढ़ाई ले लिया, वन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया। ऑयल डालते ही इसमें डाल देंगे गरम होते ही हरी मिर्च। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। साथ ही डाल देंगे कॉर्न। और अगर लहसुन खाते हैं तो इसी स्टेज पे आप थोड़ा सा लहसुन को भून लें, उसके बाद आप इसमें कॉर्न ऐड कर दें। कॉर्न को थोड़ा सा मिक्स करने के बाद सारे वेजिटेबल अब इसमें ऐड कर देंगे। और अगर प्याज लहसुन खाना पसंद करते हैं तो प्याज और लहसुन भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सारे वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं। तो बस मैंने सारे वेजिटेबल इसमें ऐड कर दिया, एक बार अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो ये देखिए, इस सब्ज़ी को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस खाली मिक्स कर लेना है। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे आलू। तो यहाँ मैंने सारा आलू ऐड कर दिया है और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले। और अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो पहले थोड़ा सा डाल देते हैं हरा धनिया, रात में डाल देंगे इसमें नमक। तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। इसमें डाल देते हैं कुटी हुई काली मिर्च, दो चम्मच डाल देते हैं पिज़्ज़ा सिजलिंग, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। एक चम्मच डाल रही हूँ मैं चिली फ्लेक्स, आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो एक से दो चम्मच और ऐड कर सकते हैं। आ, इसमें हम डाल देंगे चाट मसाला एक चम्मच और अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो इसे हमें बहुत पकाना नहीं है, बस अच्छे से मैंने थोड़ा सा मिक्स कर लिया। अब यहाँ मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर को पाँच छः चम्मच पानी में अच्छे से घोल लिया है और इसको इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा हमारे कटलेट क्रंची बनेंगे। तो बस यहाँ मैंने पाँच छः चम्मच इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा फटाफट आलू का मिक्सचर बनके रेडी है। तो बस इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और आलू के ठंडा होने के बाद यहाँ मैंने एक केक टिन ले लिया, इसके ऊपर मैंने प्लास्टिक का रेपर इस तरह से लगा लिया है। और आलू का मिक्सचर बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं और इसे हम सेट करने के लिए रख देंगे फ्रीज़र में एक से दो घंटे के लिए। तो बस पहले इसको अच्छे से हम सेट कर लेते हैं इस तरह से।
तो देख सकते हैं अच्छे से सेट हो गया है। ऊपर से हम ये प्लास्टिक की सीट इस पर अच्छे से हम कवर कर देंगे ताकि इसके ऊपर आइस क्रिस्टल ना आए। और इसे दो तीन घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देते हैं। तो इसे हम फ्रीज़र में रख देते हैं। और जब तक वो हमारा सेट हो रहा है, थोड़ी सी और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है ब्रेड क्रम्ब, साथ ही इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लेक्स। तो कॉर्नफ्लेक्स को आप चाहे तो मिक्सी में इस तरह से थोड़ा चला ले या फिर हाथों से ही इस तरह से क्रश कर ले। तो मैं इसे हाथों से ही इसी तरह से क्रश कर लूँगी तो बहुत ही ईजी ये अच्छे से क्रश हो जा रहा है। तो बस यहाँ मैंने आधी कटोरी के लगभग यहाँ ले लिया है कॉर्नफ्लेक्स और इस तरह से क्रश कर लिया है। और कॉर्नफ्लेक्स को हम डाल देंगे ब्रेड क्रम्स में, इससे बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनेंगे। तो बस इसको अच्छे से मैंने मिला लिया है। तो ये हमारा रेडी, इसे साइड में रख लेते हैं। साथ ही इसमें हम डाल देंगे मैदा ले लिया है तो मैदा का अब घोल तैयार करेंगे। तो इसमें थोड़ा सा डाला है मैंने नमक, साथ ही डाल देंगे पानी और इसका एक घोल तैयार कर लेते हैं। ध्यान रखना है इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी है। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे कुटी हुई काली मिर्च। तो अगर चाहें तो आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, थोड़े से ओरिगेनो भी डाल सकते हैं, अपने पसंद से इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसमें काली मिर्च पाउडर डाला है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। और ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है, बस कोटिंग होनी चाहिए, बस इतनी ही होनी चाहिए। तो बस मैंने इसको रख कर लिया तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और लगभग तीन घंटे के बाद मैंने इसे निकाला है, बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे हम पहले प्लास्टिक के रैपर को हटा लेते हैं और इसके रैपर को पहले हटा लेंगे और इसके आप पीसेस कर लेते हैं। तो पीसेस अपनी इच्छा अनुसार जैसा चाहें वैसा आप बना सकते हैं, जैसे आपको मन। तो यहाँ मैं इस तरह से लंबाई शेप में पहले कट कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसे डायमंड शेप में भी काट कर सकते हैं या फिर रेक्टेंगल में काट सकते हैं, स्क्वायर में काट सकते हैं, जैसा चाहे आप उस तरह से कट कर सकते हैं। तो बस पहले लंबे लंबे इसके चार पीसेस में इस तरह से कर लेती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पहले लंबे पीसेस कर लिए हैं। अब इसके बीच में इस तरह से पहले कट करेंगे और ये मुझे थोड़े से मोटे लग रहे हैं तो इसको मैं थोड़ा सा इसको बीच से इस तरह से कट कर लेंगी। और ये देखिए बहुत ही इजी से कट जाएगा ये आपका। और ये देखिए इस तरह पीसेस पहले सारे रेडी कर लेते हैं। तो सारे पीसेस मैंने काट लिया है। अब हमने जो ये घोल रेडी करके रखा है और ब्रेड क्रम्स और कॉर्नफ्लेक्स का जो हमने मिक्सचर बना के रखा है तो इसे पहले साइड से यहाँ ले आएंगे। और ये जो हमने घोल को बना के रखा है तो घोल को बनाते हुए थोड़ा टाइम हो गया तो इसको इस तरह से अच्छे से पहले एक बार मिला लेंगे और इसे फिर इस तरह से डिप करेंगे और इसे निकाल के इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोटिंग कर लेंगे पहले।
तो बहुत अच्छे से इसकी कोटिंग होनी चाहिए। और यहाँ हमने कॉर्नफ्लेक्स डाला है, इससे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो बस इसको अच्छे से कोट कर लिया है। और आप चाहे तो इसे दो बार कोट कर सकते हैं। दोबारा इसको आप मैदा के घोल में डिप कीजिए और उसके बाद फिर से आप कॉर्नफ्लेक्स वाली इसमें अच्छे से लपेट लीजिए। तो मैं इसे एक ही बार कर रही हूँ, आप चाहे तो दो बार इसे कोट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं एक मैंने बना लिया और बाकी भी सब इसी तरह से बना के पहले रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने कुछ बना लिए हैं और आप चाहें तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं एक हफ्ते तक फ्रीज़र में। तो इसे इस तरह से एयर टाइट कंटेनर में रख दे एक हफ्ते के लिए, आप जब चाहे तब इसे तल के खा सकते हैं। तो आइए चलते हैं तलने के लिए। तो तेल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, ध्यान रखना है तेल को गर्म अच्छे से करना है और गैस का फ्लेम कर देना है मीडियम। और एक बार में जितना आ जाए इसमें डाल देंगे और इसे इसी तरह से थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे पहले, उसके बाद इसे पलटेंगे। तो ध्यान रखना है तुरंत डालने के बाद तुरंत इसे पलटना नहीं है। और ये बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं, ना फटते हैं ना ही इसमें कुछ तेल ऑब्जर्व होते हैं ज़्यादा। तो बहुत ही अच्छे से ये कुक हो रहा है। तो इसे धीरे धीरे इस तरह से थोड़ा सा हम इस तरह से करके इसको फिर पलट देते हैं। और दोनों साइड से अच्छे से जब तक गोल्डन कलर नहीं आ जाता तब तक इसी तरह से हम इसे तल लेंगे। देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से क्रंची दिख रहे हैं और ये रेडी हैं, बस ये बन के रेडी हो गए हैं। तो इसे हम निकाल लेते हैं पहले। तो इसको पहले हम निकाल के एक छन्नी में रख देते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है निकल जाए। और ये हमारी कटलेट बन के रेडी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप इसे टोमेटो सॉस के साथ या फिर आप किसी भी डिप के साथ इसे एंजॉय कर सकते हैं। चाहे तो आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और ऊपर से क्रंची, अंदर से सॉफ्ट। अगर आपके घर में कोई पार्टी हो तो आप इसे पहले से बना के रख सकते हैं और गर्मा गर्म इसे तल के सर्व कर सकते हैं। तो कैसे लगी मेरी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.